ऐसे कई लोग होते हैं जो अपने जीवन में धन संबंधित समस्याओं से परेशान रहते हैं। ऐसे में आपको धैर्य से काम लेना चाहिए और अपने काम में मन लगाना चाहिए। साथ ही हमेशा सकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए रहना चाहिए। अगर आपका काम भी बार बार बिगड़ रहा है तो आपके घर में मौजूद एक छोटी सी चीज़ आपको ये समस्या दूर कर देगी। लाख कोशिशों के बाद भी कई बार काम पूरा नहीं हो पाता है या फिर बनता बनता काम बिगड़ जाता है। क्या आप जानते हैं कि आपके घर में ही कई ऐसी चीज़ें मौजूद होती है जो आपकी किस्मत चमका सकती है। इनसे किए गए छोटे छोटे और आसान उपाय आपकी परेशानियों को तो दूर करेंगे ही, साथ ही आपके घर में समृद्धि और शांति भी लाएंगे। आज हम आपको बता रहे हैं पान के पत्ते के कुछ ऐसे प्रयोग जिन्हें करने से आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण हो सकती है। आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ प्रयोग। अगर आपको कोई काम बहुत लंबे समय से अटका हुआ है और लाख प्रयास के बाद भी नहीं हो रहा है तो रविवार को एक पान का पत्ता लेकर घर से बाहर निकले। आपके सभी कार्य अपने आप बनते चले जाएंगे और आपको सफलता प्राप्त होगी। अगर आपको लगता है कि किसी ने तंत्र मंत्र का प्रयोग कर आपके व्यापार को ठप्प कर दिया है तो आप शनिवार की सुबह पाँच पीपल के पत्ते तथा आठ साबुत डंडी वाले पान के पत्ते लें। इन सभी पत्तों को एक ही धागे से पिरोकर दुकान अथवा कार्यस्थल पर पूर्व की ओर बांध दें। ऐसा लगातार पाँच शनिवार करें। पुराने पत्तों को किसी कुएं अथवा नदी में बहा दें। इससे दुकान पर किया गया तंत्र मंत्र निष्फल हो जाएगा और आपका काम फिर से दौड़ने लगेगा। होली दहन के दिन परिवार के साथ सभी लोगों को एक पान का पत्ता, एक बताशा तथा देसी घी में भिगोई हुई दो लौंग लेकर जलती हुई होली में चढ़ाएं। इसके बाद होली की ग्यारह परिक्रमा कर सूखे नारियल की आहुति दें। इससे उस परिवार के सभी कष्ट दूर होते हैं और घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.